नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं cuet Pathshala. आप का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले और सटीक इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। ध्यान दीजिएगा, आपके लिए लेटेस्ट अपडेट है और बेहद ज़रूरी है आपको जानना, चूँकि आपका एडमिशन होने जा रहा है और इस न्यूज़ पे आपका एडमिशन डिपेंड भी करता है। ठीक है, तो मैं ये नहीं बताऊंगा कि ये न्यूज़ गुड न्यूज़ है, ये न्यूज़ बैड न्यूज़ है, ये आप मुझे बताओगे पूरा सुनने के बाद कि एक्चुअली आपको कैसा लग रहा है। और ये हम लोग अभी स्क्रीन पे जो देख रहे हैं ये है यूजीसी का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल, ठीक है, जहां पे इन्होंने 20 आवर्स पहले यानी 20 घंटे पहले एक पोस्ट डाला है, ट्वीट किया है, जो कि टाइम्स ग्रुप का है। ध्यान दीजिएगा, ये ऑफिशियल है, कहीं ना कहीं उन्होंने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से हम तक पहुंचाने की कोशिश की है। हर एक चीज़ों को मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा और आप समझने की कोशिश कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और अब ध्यान दीजिए कि क्या यहाँ पे मुद्दा है। ये तो बहुत अच्छी बात है कि इन्होंने बोला है कि 16 अगस्त यानी जैसे हम लोग आज़ाद होंगे हम लोग अपनी पढ़ाई शुरू कर देंगे। ठीक है, 15 अगस्त से हमारी क्लासेस शुरू होने के लिए इन्होंने दावा किया हुआ है। वैसे इनके दावे नाकाम रहते हैं, फिर भी हम उम्मीद करते हैं कि 15 अगस्त से बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो एडमिशन कराने के बाद अपनी क्लासेस शुरू कर देंगी। सेशन का मतलब होता है कि 6 महीने का जो आपका फर्स्ट सेमेस्टर होता है वो ये लोग 16 अगस्त से शुरू करने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत सारी बातें यहाँ पे लिखी गई हैं, जिसमें से लिखा है देश की सभी यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेज में इस बार अगस्त के पहले या दूसरे सप्ताह हफ्ते में नए शैक्षणिक सत्र शुरू हो जाएगा। ठीक है, ऐसा उम्मीद कर रहे हैं। यूजीसी और यूनिवर्सिटी के बीच नए सत्र को लेकर चर्चाएं शुरू हैं। यह तय है कि हर साल हर हाल में 16 अगस्त तक नया शैक्षणिक सत्र शुरू हो जाएगा। जो चेयरमैन है एमजी कुमार जी, उन बताया कि यूजीसी की सबसे बड़ी प्राथमिकता इस बार नया सेशन को सही टाइम से शुरू करने का है, चूंकि कोविड में ये सब चीज़ें बहुत ही लेट, लेट चल रही हैं। ठीक है, यहाँ पे फिर उन्होंने मेंशन किया है कि कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट यानी CUET का रिजल्ट की घोषणा जुलाई के दूसरे हफ्ते तक हो जाएगी। यहाँ पे इन्होंने रिजल्ट का बता दिया है। प्रोफेसर कुमार ने कहा कि नया सेशन शुरू होने के साथ साथ फीस रिफंड के नियमों की सख्ती से लागू किया जाएगा। मैं बेसिकली बताऊंगा, चूंकि देखो इनका सख्ती जो है ना, आप समझो इन लोग का एक चीज, एक दावा एकदम प्रॉपर रहता है, वो है पैसे से लेन देन। जैसे कि CUET का फॉर्म पैसे दोगे तभी फिलअप कर पाओगे, यूनिवर्सिटी को जो पैसे देने हैं दोगे तभी आप वहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन कर पाओगे। अब ये लोग रिफंड वाले पे भी सख्ती जाने बरतने। ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि जगदीश कुमार बताते हैं कि यूजीसी के नए सेशन के लिए 3 प्राथमिकताएं हैं। पहली, सभी संस्थानों के समय पर शुरू करना। ठीक है, 10-15 जुलाई तक आपका रिजल्ट आने की बात कर रहे हैं लोग। उसके बाद बोल रहे हैं CUET की परीक्षा 23 जून को खत्म हो रही है, यानी आज के दिन खत्म होने का दावा करना, चूंकि खत्म हो नहीं रही है तो ये दावा तो पहले ही इनका सही नहीं है। उसके बाद देखो, कुमार ने कहा कि यूजीसी की परीक्षा की तारीखें बढ़, बढ़ानी पड़ी क्योंकि नए राज्यों को बहुत ज़्यादा छात्रों आवेदन किया था। मतलब अपना बहाना निकाल रहे हैं कि छात्र ज़्यादा थे, जबकि इनको पता होना चाहिए कि नीट के बच्चे जो होते हैं इनसे कहीं ज़्यादा होते हैं। बाय the way ठीक है, चलो उनका दावा हम लोग एक्सेप्ट करते हैं। छात्रों को उनके शहर या आसपास के पेपर देने पड़े, इस कारण परीक्षाओं की तारीखें बढ़ानी पड़ी। मतलब इनका कहना है कि हम लोग आपको परेशान नहीं करना चाहते थे और नहीं परेशान करने के बाद भी ये 300 किलोमीटर का सेंटर दिए। वाह, चलो बढ़िया है भाई।
उसके बाद यहाँ पे देखो आपके लिए जो बैड न्यूज़ है ना, जो मतलब एक तरह से आपको इस पे अवेयर रहना है, ये ये बोल रहे हैं कि छात्रों के हित में बनेगी फीस रिफंड पॉलिसी। अब देखो क्या है भाई, रिफंड पॉलिसी अपने आप में खुद एक क्या है, गुड न्यूज़ नहीं है, क्योंकि जब आपके पास पैसे रिफंड करने की पॉलिसी जी हटा दिए जाएंगे, लाइक लाइक कि आपके आंसर क्लेम करते हो, आप दो सौ रुपये देते हो, आपके पास चार क्वेश्चन का क्लेम है एट हंड्रेड रुपीज़ का, अब ये एट हंड्रेड आपको तो दे ही नहीं रहे ना, ठीक है, तो वो तो अपने आप में पहले ठीक है। मान लो यहाँ पे दूसरा कुछ न्यूज़ है, उसको भी समझ लेते हैं। यूजीसी अध्यक्ष कहना है कि फीस रिफंड के नियमों की सख्ती से पालन होगा, इसके लिए ठीक है परमानेंट पॉलिसी लाई जाएगी। अगले एक दो दिनों में यूजीसी की ओर से ये सर्कुलर जारी कर दिया जाएगा, मतलब कल परसों तक आ जाएगा। बहुत से छात्र पहले किसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लेते हैं, बात सच है, जैसे आपका हो सकता है बीएचयू पहले एडमिशन ले ले, उसके बाद इनका कहना है कि उसके बाद दूसरा यूनिवर्सिटी के नंबर आ जाते हैं और आप वहाँ पे सेलेक्ट हो जाते हो, तो आप शिफ्ट होना चाहते हो। देखने में आता है कि दूसरी जगह जाने पर छात्रों का फीस वापस में परेशानी होती है और यूजीसी ने इसी को ध्यान में रखते हुए नियम कायदे तय करने जा रही है। अब देखो दो चीज़ें हैं यहाँ पे समझने वाली। सबसे पहले तो ये जो रिफंड पॉलिसी है ये बहुत स्लो है। मैं आपको बता दूं, आप मेरे ही वीडियोस के कमेंट पढ़ लीजिए, आप मेरे ही वीडियोस के कमेंट पढ़ लीजिए और आप देखो कि उसमें बहुत सारे बच्चे जो हैं वो रिफंड के लिए आप आज तक वेट कर रहे हैं। अभी कल मुझे एक कॉल आया था रिफंड को लेके। बाय the way ऐसा नहीं कि रिफंड नहीं होता है, लेकिन साल भर लग जाते हैं। दूसरी चीज़ यहाँ पर रिफंड पॉलिसी में जैसा कि इन्होंने मेंशन कर दिया है कि ये कॉलेज से दूसरे कॉलेज जाने वाली बात को लेके, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं ऐसे कंडीशंस ना बना दिए जाए जिससे कि आपके पास कहीं एक फिक्स पोजीशन देना पड़े कि नहीं मुझे आज चूज करना पड़ेगा कि just decided for BHU, just decided for DU, otherwise other university means Allahabad University, कुछ भी हो सकता है। तो अब दो दिनों बाद ये डिसाइड हो पाएगा कि एक्चुअली ये किस चीज़ में हमारे लिए रियायत बरतने वाले हैं और किस चीज़ किस चीज़ में हमारे लिए सख्ती से पेश आने वाले हैं। उम्मीद करता हूं कि कुछ भी हो, छात्र हित में, हित में फैसला हो। बेसिकली हम लोगों ने बहुत पैसे इन्हें दे चुका है, तो हमसे आ, पैसे की उम्मीद तो ना करे, ऊपर से हमारे लिए कुछ बढ़िया प्रावधान दे तो अच्छा रहेगा। मैं आप मुस्कुराते रहिए और ऐसे ही न्यूज़ के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ठीक है। बहुत सारी शुभकामनाएं, प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा, ठीक है। ओके, हर हर महादेव। नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।